हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो हमारा Samsung Galaxy A twenty three five G phone है, तो Samsung Galaxy A twenty three five G phone की सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में data warning की लिमिट है, तो data warning की लिमिट को आप सेट कैसे कर सकते हैं Samsung Galaxy A twenty three five G phone में, और आप कैसे data warning की लिमिट को सेट कैसे कर सकते हैं Samsung Galaxy A twenty three five G phone में। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि data warning की लिमिट को आप सेट कैसे कर सकते हैं Samsung Galaxy A twenty three five G phone में। तो आज हम बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन्स हैं, शो हो रहे हैं, तो आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करते ही ऑल आइकन्स ओपन हो जाएंगे इस तरीके से। तो ओपन हो गए। तो आप इसमें कैसे आप data warning की लिमिट को सेट कर सकते हैं, तो सबसे पहले तो आपको देख सकते हैं कि सेटिंग्स पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स आपके फ़ोन में ओपन हो जाएगी। इस पे जाकर आप data warning लिमिट को सेट कर सकते हैं, जैसे आपकी फ़ोन की सेटिंग्स है शो हो रही है। तो आपको जाना होगा कनेक्शंस पे। तो कनेक्शंस पे जाकर जो भी आप वार्निंग लिमिट को सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो आपको इस पे जाना है और जब आप इस पे टैप करते हैं तो टैप करते ही इस पे जाकर वार्निंग लिमिट को आप सेट कर सकते हैं। सिंपली एडवांस सेटिंग्स पे जाएंगे। एडवांस सेटिंग्स पे जाकर आपके पास ये ऑप्शन आ जाता है जिस पे जाकर आप वार्निंग लिमिट को सेट कर सकते हैं। तो हम इसमें सेट करना चाहते हैं warning limit five hundred M B. तो ओके करते ही आपकी जो फाइव हंड्रेड एम बी है सेट हो जाएगी। ओके कर देना है, जिससे आपकी लिमिट सेट हो गई और ऑफ सेव करते ही जिसका आप यूज़ कर सकते हैं और वार्निंग नोटिफिकेशन भी आपके फ़ोन में शो कर जाएगा। तो इस तरीके से data warning की लिमिट को आप सेट कर सकते हैं Samsung Galaxy A twenty three five G phone में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.